क्या भगवान को किसी चड़ावे की जरूरत है? भगवान को वह 98 रुपए स्वीकार है, जो जीव मात्र की सेवा में खर्च किये गए और उस दो रुपए का कोई महत्व नहीं, जो उनके चरणों में नकत चड़ाए गए डौट, पुरानी बात है. एक सेठ के पास एक व्यक्ति काम करता था. सेठ उस व्यक्ति पर बहुत विश्वास करता था. चुट्टी मांगी. सेठ ने उसे चुट्टी देते हुए कहा भाई? मैं तो हूँ संसारी आदमी. हमेशा व्यापार के काम में व्यस्त रहता हूँ. जिसके कारण कभी तीर्थ गमन का लाभ नहीं ले पाता. तुम जाही रहे हो तो यह लो एक सो रुपए मेरी ओर से श्री जगनात प्रभु के चरणों में समर्पित कर देना. भक्त सेठ से सो रुपए लेकर श्री जगनात धाम यात्रा पर निकल गया डौट. कई दिन की पैदल यात्रा करने के बाद वह श्री जगनात पुरी मंदर की और प्रस्थान करते समय उसने रास्ते में देखा की बहुत सारे संद. भक्त जन, वैश्नव जन, हरी नाम संकीरतन बड़ी मस्ती में कर रही हैं. सभी की आंखों से अश्रुधारा बह रही है. जोर जोर से हरी बोल, हरी बोल गुंज रहा है. संकीरतन में बहुत आ आनन्द आ रहा था. भक्त भी वही रुक कर हरी नाम संकीरतन का आनन लेने लगा डौट, फिर उसने देखा की इतनी देर से संकीरतन करने के कारण भक्त जनों के ओट सूखे हुए हैं. वहां दिखने में कुछ भूखे भी प्रतीत हो रही हैं. उसने सोचा क्यों आ सेट के स रुपे से इन भक्तों को भोजन करा दूर डौट, उसने उन सभी को उन सो रुपे में से भोजन की व्यवस्था कर दी, सब को भोजन कराने में उसे कुल 98 रुपे खर्च करने पड़े, उसके पास दो रुपे बच गए. उसने सोचा, चलो अच्छा हुआ दो रुपे जग रुपे चढ़ाए. सेट पूछेगा पैसे चढ़ा दिये, मैं बोल दूंगा की पैसे चढ़ा दिये. जूट भी नहीं होगा और काम भी हो जाएगा. भक्त ने श्री जगनात जी के दर्शनों के लिए मंदिर में प्रवेश किया श्री जगनात जी की छवी को निहारते हु अपने हृदय में उनको विराजमान कराया. अंत में उसने सेट के दो रुपे श्री जगनात जी के चरणों में चढ़ा दिये. और बोला यह दो रुपे सेट ने भेजे हैं. डॉट कुसी राच सेट के पास स्वपन में श्री जगनात जी आए आशिरवात दिया और बोले स सेट तुम्हारे 98 रुपे मुझे मिल गए हैं. यह कहकर श्री जगनात जी अंतर ध्यान हो गए. सेट जाग गया सोचने लना मेरा नौकर तो बड़ा इमानदार है पर अचानक उसे क्या जरुरत पढ़ गई थी उसने 9 रुपे भगवान को कम चढ़ाए? उसने 2 रुपे का क्या खा लिया? उसे ऐसी क्या जरुरत पढ़ी? ऐसा विचार सेट करता रहा डौट, काफी दिन बीटने के बाद भगवापस आया और सेट के पास पहुँचा. सेट ने कहा कि मेरे पैसे जगनात जी को चढ़ा दिये थे? भगवान हाँ, मैंने पैसे चढ़ा दिये. सेट ने कहा पर तुमने 98 रुपए क्यों चढ़ाए? दो रुपए किस काम में प्रयोग किये डौट? तब भगवापस ने सारी बात बताई कि उसने 98 रुपए से संतों को भोजन करा दिया था. ठाकुर जी को सिर्फ दो रुपए चढ़ाए थे. सेट सारी बात समझ गया. बैठे हो गए.